यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, State Educational Achivement Servey 2023 और इस सर्वेक्षण के दौरान प्रत्येक चयनित विद्यालय में SQ, TQ और PQ ओएमआर शीट पहुंचेगी। तीनों ओएमआर शीट में क्या अंतर है, किस तरह के कॉलम इन ओएमआर शीट में हैं और क्या निर्देश हैं इन ओएमआर शीट को भरने के, इन्हीं सब बिंदुओं के साथ शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसा कि हम सभी जानते हैं, पूरे देश में 3 नवंबर 23 को ncert की गाइडलाइंस पर आधारित सर्वेक्षण का कार्य किया जाना है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं ओएमआर शीट की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, प्रत्येक चयनित विद्यालय में तीन तरह की ओएमआर शीट उपलब्ध होंगी, PQ, TQ और SQ। PQ यानी प्यूपिल क्वेश्चनायर और ये ओएमआर sheet filled by the student, बच्चों के द्वारा भरी जाएगी। इसके बाद आती है TQ, teacher क्वेश्चनायर, और ये filled by the subject teacher and classes, जिस कक्षा का प्रश्न पत्र है उस कक्षा के उस विषय के शिक्षक के द्वारा भरा जाएगा। और इसके बाद SQ, स्कूल क्वेश्चनायर, और ये filled by the school head यानी शाला प्रमुख के द्वारा ओएमआर शीट को भरा जाएगा। इन तीनों ही तरह की ओएमआर शीट को दिखाने से पहले हम आपको बताते हैं कि क्या सावधानियां हैं ओएमआर शीट भरने की और किस तरह के निर्देश हमें प्राप्त हुए हैं। निर्देश में लिखा हुआ है कि ओएमआर शीट में बच्चे की सामान्य जानकारी भरने हेतु अंग्रेजी की कैपिटल लेटर्स का ही प्रयोग किया जाए। अगला बिंदु है ओएमआर शीट को केवल नीले या काले बाल पॉइंट पेन से भरा जाए। ओएमआर शीट में ओवरराइटिंग ना हो, वाइटनर का प्रयोग ना किया जाए क्योंकि ऐसा करने से ओएमआर निरस्त हो जाएगी। ओएमआर शीट में गोलों को ठीक तरह से डार्क किया जाए। इसके साथ साथ ध्यान ये भी रखना है कि ओएमआर शीट कहीं से मुड़े नहीं, साफ सुथरी रहे और कटे फटे नहीं, क्योंकि जब ओएमआर को रीड करने के लिए मशीन में इसको रखेंगे तब इस तरह की सीट रिजेक्ट हो जाती है। अब आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा सही तरीका सर्कल भरने का क्या है। अगर किसी प्रश्न के चार उत्तर हैं, दूसरा उत्तर सही है, इस तरह से सर्कल को डार्क करना है कि सर्कल पूरी तरह से भर जाए। और गलत तरीके में क्या-क्या आएगा वो भी आप नीचे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सर्कल को इस तरह से क्रॉस कर देना, सर्कल पर राइट का निशान लगा देना, सर्कल के बीच में डॉट रख देना या फिर सर्कल को आधा भरना। इस तरह के जितने भी निशान यदि ओएमआर शीट पर बनाए जाते हैं, आपका प्रश्न का उत्तर सही होने के बाद भी आपको उस प्रश्न के अंक नहीं मिल पाएंगे। इस तरह से जो भी सही तरीका है ओएमआर शीट भरने का, उसका ही उपयोग करना है। अब चलते हैं आगे और देखते हैं PQ किस तरह की ओएमआर शीट है, क्या-क्या कॉलम है और उसमें जानकारी किस तरह से भरना है।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये ओएमआर शीट है और ये ओएमआर शीट प्रत्येक बच्चे के द्वारा भरी जाना है, क्योंकि इसी सीट पर बच्चे अपना रिस्पॉन्स भी दर्ज करेंगे। और इस ओएमआर शीट के हम कॉलम देख लेते हैं। student का नाम है, स्कूल का नाम, ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट आपको यहाँ पर भरना है। इसके बाद स्कूल का DISE code, management of the school, medium of instructions, booklet set, ये आपको जो सर्वेक्षण की बुकलेट प्राप्त होगी उस, उससे देखकर यहाँ लिखना है। student आईडी ये भी उसी दिन तय हो जाएगी। ग्रेड यहाँ पर कक्षा लिखना है। जेंडर और सी डब्ल्यू एस एन, इस तरह के कुछ कॉलम यहाँ पर दिए हुए हैं। और इसके बाद एक कॉलम है पीपल क्वेश्चनायर का और दूसरा है student रिस्पॉन्स का। जो पीपल क्वेश्चनायर है इसके लिए जो निर्देश हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। Pupil questionnaire to be filled in by student with the help of field investigator या observer in an interview mode. यहाँ पर एफ आई या ऑब्जर्वर की मदद से ये सारे कॉलम्स बच्चे के द्वारा भरे जाना है। इसके बाद student का रिस्पॉन्स है, यहाँ पर एक से सिक्सटी तक के क्वेश्चन है, इसमें बच्चे को सही उत्तर मार्क करना है, सर्कल करना है अकॉर्डिंग टू करेक्ट आंसर। जैसा कि सबसे पहला कॉलम है student नेम और यहाँ पर बच्चे का नाम लिखना है और वो भी कैपिटल लेटर में। बच्चे का नाम लिख लेने के बाद आपको स्कूल का नाम लिखना है, बच्चा किस स्कूल में पढ़ता है, अध्ययन करता है। इसके बाद उस स्कूल का ब्लॉक क्या है, डिस्ट्रिक्ट, और इसके बाद आपको लिखना है स्टेट का नाम। इतने कॉलम भर लेने के बाद अब शुरू होता है ओएमआर शीट पर सही सर्कल भरने का कार्य। ये वाला कॉलम udise कोड का है, बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है उसका udise कोड क्या है आपको यहाँ पर उसको भरना है। udise कोड लिख लेने के बाद अब जो भी सर्कल है उनको डार्क करना है। सबसे पहले कॉलम में दो लिखा हुआ है, यहाँ पर इस पूरी सर्कल की लाइन में से जहाँ पर दो लिखा हुआ है हमें उसको डार्क कर देना है कुछ इस तरह से। इसके बाद तीन, आप इसको देखना है इस लाइन में कहाँ पर है, इसको भी हम डार्क कर देते हैं। इसी तरह से ज़ीरो और इसके बाद जितने भी अंक हैं उस पर जो भी अंक जिस भी पोजीशन पे हैं आपको वहाँ पर जाकर इनको डार्क करना है कुछ इस तरह से। सर्किल अच्छी तरह से भर जाए ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला कॉलम है मैनेजमेंट ऑफ स्कूल और यहाँ पर सारे मैनेजमेंट के कोड दिए हुए हैं, आपको इन कोड को देखते हुए ऊपर यहाँ पर लिखना है। मान लीजिए आप पहला कोड यूज़ कर रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ education और इसका कोड है ज़ीरो ज़ीरो वन, तो आपको यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो वन लिखना है। ऐसा नहीं कि हम यहाँ पर सिर्फ वन लिख देंगे और बाकी दो कॉलम खाली छोड़ दें। और जब आप ज़ीरो ज़ीरो वन लिख लेंगे तो इसके सामने जो भी पहला सर्कल बना है आपको उसको यहाँ पर डार्क कर देना है ऐसा।
इसी तरह से मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ से देख के इसके कोड भरना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डार्क कर देना है। इस तरह से जो भी सही उत्तर है आप पहले खाली बॉक्स में कोड लिखना है और उसके बाद उसके अकॉर्डिंग सर्कल को डार्क करना है। और आइए अब देख लेते हैं teacher क्वेश्चनायर किस तरह के कॉलम दिए गए हैं और ये संबंधित चयनित शाला के विषय शिक्षक के द्वारा भरा जाना है। सबसे ऊपर teacher का नाम, स्कूल का नाम, ब्लॉक का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम, स्टेट का नाम, और ये सारे आपको कैपिटल लेटर में ही लिखना है। इसके बाद इस ओएमआर शीट में 20 क्वेश्चन दिए हुए हैं, उसके आपको उत्तर, उसके रिस्पॉन्सेज आपको यहाँ पर लिखना है। इसके साथ साथ udise code, dice code भरना है और इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सर्कल को डार्क करना है। Teacher का रेजिडेंस पूछा गया है, teacher का जेंडर पूछा गया है, teacher का सब्जेक्ट पूछा गया है, विद्यालय में किस ग्रेड का सैंपल टेस्ट हो रहा है उसकी क्लास आपको यहाँ पर लिखना है और सैंपल सेक्शन यहाँ पर आपको लिखना है। तो आपने देख लिया ये TQ. और अब तीसरी ओएमआर शीट यानी स्कूल क्वेश्चनायर, इसको भी हम एक बार देख लेते हैं। और इस ओएमआर शीट को शाला प्रमुख के द्वारा ही भरा जाएगा। इसमें स्कूल का नाम, ब्लॉक का नाम, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम, ये सारे आपको लिखना है कैपिटल लेटर्स में। इसके बाद dice code, area code, type of school, school shift, sample class, विद्यालय में किस क्लास का सैंपल टेस्ट चल रहा है। अगर एक ही क्लास का है तो आप यहाँ पर एक में यस कर देंगे। अगर एक से अधिक क्लास का एक ही विद्यालय में टेस्ट चल रहा है तो आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सर्कल को डार्क करना है। और इसके बाद 10 तरह के क्वेश्चन के रिस्पॉन्स भी देना है। जो भी क्वेश्चन है उसका जो सही उत्तर होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सर्कल को डार्क आपको करते जाना है। स्कूल कैटेगरी यहाँ पर भरना है। स्कूल का मैनेजमेंट, इसका कोड आगे लिखा हुआ है, कोड आपको ऊपर भरना है और कोड और सही उत्तर के सामने सर्कल को डार्क कर देना है। इस तरह से आपने तीनों ओएमआर शीट देख ली। सर्कल डार्क करने का सही तरीका आप ऊपर देख पा रहे हैं और गलत तरीका नीचे आप देख पा रहे हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन, कोई कमेंट मन में रहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।